ये मैंने दही में डालने वाला mungara बनाया है। यह बहुत टेस्टी और crispy बनता है। ये मोटे वाला और बारीक वाला दोनों मैंने बनाए हैं। आइए इनको बनाते हैं। ये देखिए कितना crispy बना है ये। इसके लिए मैंने एक छोटा कप besan लिया है। ये 10 टेबलस्पून के करीब besan है। इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च कलर के लिए, थोड़ी सी काली मिर्च, अजवाइन और जीरा डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें पाँच टेबलस्पून के करीब गरम तेल डाल देंगे इसमें, इससे ये crispy बन जाएंगे। थोड़ा सा मीठा सोडा और लहसुन का थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये बैटर हमने हार्ड रखना है, थिक रखना है, बहुत ज़्यादा पतला हमने इसको नहीं करना। अब पानी डालकर हम इसका इस गोल बना लेंगे, सख्त गोल बना लेंगे इसका। ये देखिए, इसका मैंने थिक गोल बना लिया है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये बहुत crispy बनते हैं, दही में भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अब ऐसे ही कड़छी लेंगे, पौनी जो होती है, और उसके ऊपर रखकर हम ऐसे बारीक वाला mungara तैयार कर लेंगे। तेज आंच पर हम इसको पकाएंगे और ये हमारा mungara तैयार हो जाएगा। बहुत जल्दी बन जाता है ये और बहुत टेस्टी और crispy बनता है। इसको सब्जी में भी यूज़ किया जा सकता है। mungara बनकर तैयार है, इसको निकाल लेंगे। इसके बाद हम मोटे वाला mungara तैयार करेंगे। उसके लिए हाथों पर मैंने थोड़ा सा पानी लगाकर इसको ऐसे थोड़ा-थोड़ा besan डालते जाएंगे पकौड़ियों की तरह। मेरे पास मोटे शेक वाली छन्नी नहीं थी, इसलिए मैंने इनको ऐसे ही बना लिया है। ऐसे हाथ में थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर हम besan की ऐसी छोटी-छोटी पकौड़ियाँ बना लेंगे और इनको गोल्डन होने तक हमने पका लेना है। हमारा मोटे वाला mungara भी बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए कितना crispy बना है। इसको आप कंटेनर में डालकर रख सकते हैं, महीनों तक ये ख़राब नहीं होगा। Thanks for watching my video. Please like and share my video and subscribe my channel. Thank you.